अस्सलाम वालेकुम, welcome to Chandbaby's Kitchen. आज हम बनाएंगे अंडा बिरयानी। इस अंडा बिरयानी को बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो चलिए अंडा बिरयानी बनाना शुरू करते हैं। अंडा बिरयानी बनाने के लिए हमने 2 कप Basmati Rice लिए हैं। राइस को हम 3 से 4 बार पानी से अच्छे से वॉश करेंगे। राइस को हाथ से इस तरह से मिक्स करेंगे, इसे ज़्यादा मिक्स ना करें। राइस को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम राइस को पानी में 30 मिनट के लिए भिगोने के लिए रख देंगे। एक बड़ा सा बर्तन लेंगे, इसमें डालेंगे पानी। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक तेज़पत्ता, एक काली इलायची, 3 हरी इलायची, एक स्टार फूल, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, 1 छोटी चम्मच ज़ीरा, 4 लौंग ये डालेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 बड़ी चम्मच भर के नमक, 1 बड़ी चम्मच तेल। मिलाएंगे इसे, पानी में हम बॉईल आने देंगे। पानी में अच्छा बॉईल आ चुका है। राइस को रख के 30 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें राइस ऐड करेंगे। मिलाएंगे इसे। राइस को हम 90% तक कुक करेंगे, बाकी का 10% हम इसे दम पे पकाएंगे। राइस को हमने 90% तक कुक कर लिया है। गैस बंद कर देंगे। राइस को हम एक बड़े से बर्तन में निकाल लेंगे ताकि राइस ओवर कुक ना हो जाए। यहाँ पर हमने 6 बॉयल अंडे लिए हैं। इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक। मिलाएंगे इसे अच्छे से। अंडों पर चाकू या फोर्क की मदद से इस तरह से चुबाएंगे ताकि अंडे तेल में जाकर फटे ना। पैन में हमने थोड़ा सा तेल लिया है, इसमें हम अंडे डालेंगे। अंडे को हम हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। अंडे को हमने हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लिया है। अब हम अंडे को निकाल लेते हैं। अंडे को हमने निकाल लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें डालेंगे 1/4 कप तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसमें ऐड करेंगे एक तेज़पत्ता, 3 लौंग, एक काली इलायची, 3 हरी इलायची, आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा, 1 छोटी चम्मच ज़ीरा ये ऐड करेंगे। मसालों को हल्का सा सौते करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 प्याज बारीक कटे हुए। प्याज को हम हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। प्याज को हमने हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 बड़ी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन को भी कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए। अदरक लहसुन भुनने के बाद अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर।
आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच Garam masala powder, स्वाद अनुसार नमक। मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक टमाटर बारीक कटा हुआ। टमाटर को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, इसे मिलाएंगे। अब हम टमाटर को ढककर दो मिनट के लिए पकाएंगे लो फ्लेम पर। टमाटर को हमने दो मिनट तक पका लिया है। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच दही। दही को हमने फेंट कर लिया है। दही को अच्छे से मिक्स करेंगे मसालों के साथ। दही मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे तीन हरी मिर्च। हरी मिर्च में मैंने बीच में से कट लगाया है। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा हुआ। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हम एक मिनट के लिए पकाएंगे। एक मिनट हो चुका है मसाले को पकते हुए। अब हम इसमें ऐड करेंगे अंडे। अंडे को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब हम इसे ढककर दो मिनट तक पकाएंगे लो फ्लेम पर। दो मिनट हो चुकी है मसाले को पकते हुए। गैस बंद कर देंगे, इसे मिलाएंगे। सभी अंडे को हम निकाल लेंगे। थोड़ा सा मसाला भी निकालेंगे। हमने सभी अंडे निकाल लिए हैं। थोड़ा सा मसाला भी निकाला है और थोड़ा सा मसाला हमने कढ़ाई में ही रहने दिया है। थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे ताकि बिरयानी नीचे से बिल्कुल भी जले ना। ये वही पानी है जिसमें हमने राइस बॉईल किए थे। इसके ऊपर हम चावल की लेयर लगाएंगे। अब हम चावल के ऊपर थोड़ा सा मसाला डालेंगे, इसे अच्छे से फैला देंगे। दोबारा से चावल की लेयर लगाएंगे। अब हम चावल के ऊपर अंडे डालेंगे। अंडे के ऊपर दोबारा से चावल की लेयर लगाएंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा ब्राउन Onion डालेंगे, इसे फैला देंगे अच्छे से। थोड़ा सा पुदीना डालेंगे बारीक कटा हुआ। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा हुआ। फूड कलर ऐड करेंगे ऑरेंज। थोड़ा सा केवड़ा Water ऐड करेंगे। एक बड़ी चम्मच देसी घी डालेंगे। अब हम बिरयानी को ढक देंगे। गैस ऑन करके गैस के ऊपर लोहे का तवा रखेंगे और इसके ऊपर ये कढ़ाई रखेंगे। अब हम बिरयानी को दम पे रखेंगे। दो मिनट तक हाई फ्लेम पे पकाएंगे और आठ से नौ मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे।
बिरयानी हमारी अच्छे से पक चुकी है। गर्मा गर्म बिरयानी को सर्व कर लेते हैं। आप भी इस तरह से अंडा बिरयानी को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिले। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।